Hello friends, welcome back to my YouTube channel HSC study point by SK। आज हम बात करेंगे scaffolding safety interview question and answer के ऊपर। जब भी इंटरव्यू में जाते हैं तो स्काफोल्ड से भी बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए देखते हैं कि स्काफोल्डिंग में क्या क्या क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो सबसे पहले पूछा जा सकता है आपको पहला और बेसिक क्वेश्चन की what is scaffold, scaffold क्या होता है। तो स्काफोल्ड का आंसर आप इस तरह से कर सकते हैं, scaffold is a temporary elevated working platform to perform height work. यानी हाइट वर्क करने के लिए यह क्या है, एक टेम्पोररी एलिवेटेड और वर्किंग प्लेटफॉर्म है। अब इसमें क्या होता है, मीन्स बोल सकते हो temporary elevated platform use for supporting workman and base material और बोथ। मतलब एक ऐसा टेम्पोररी एलिवेटेड प्लेटफॉर्म है जो कि वर्कमैन और साथ में साथ मटेरियल को भी सपोर्ट करता है, यानी दोनों को सपोर्ट करता है। ये एज पर ओसा 1926450 के अनुसार है। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि what are the causes of scaffold accident, scaffold accident के कॉजेज क्या क्या हैं। तो उसमें आप आंसर कर सकते हो स्काफोल्डर्स विदाउट ट्रेनिंग, यानी जो स्काफोल्ड बना रहे हैं उनके पास ट्रेनिंग नहीं है, यानी उन्होंने ट्रेनिंग लिया नहीं है। Scaffold without guard rail, scaffold में गार्ड रेल नहीं है, इसके कारण भी एक्सीडेंट होते हैं। Scaffold without toe board, scaffold में टो बोर्ड नहीं है जिसके कारण भी एक्सीडेंट होते हैं। Scaffold without bracing, planking and lock, उसमें ब्रेसिंग नहीं है, प्लैंकिंग किया हुआ नहीं है, लॉक्स नहीं है। स्काफोल्डिंग विदाउट डिजाइन, स्काफोल्ड का डिजाइन बिना किए हुए बनाना, इसके कारण भी एक्सीडेंट होते हैं। Absence of competent person, competent person का नहीं होना, इसके कारण भी एक्सीडेंट होते हैं। और non compliance of safety standard, safety standard का नॉन कंप्लायंस भी एक्सीडेंट का एक बहुत ही बड़ा कारण है। तो इस तरह से आप इतने आंसर उसको दे सकते हैं कि स्काफोल्ड के एक्सीडेंट के कारण क्या क्या है। उसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि what are the statutory norms legislative requirement for scaffolding, scaffolding के लिए क्या है, स्टैट्यूटरी नॉर्म्स क्या है। तो ये तो ऐसे पूछे जाते हैं, काफ़ी ये भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बट इसका आपको सिंपल आंसर करना है। सबसे पहले हम लोग BOCW को रेफर करते हैं। BOCW central rules 1998 part 3 में जो है चैप्टर 19 रूल नंबर 188205 में स्काफोल्ड के बारे में लिखा हुआ है, उसको फॉलो करना है। अगर ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड की अगर बात करें तो उसमें भी लिखा हुआ है, जैसे कि इंडियन स्टैंडर्ड 2750 जो कि स्टील स्काफोल्डिंग के बारे में डिस्क्राइब करता है। IS 3696 safety code for scaffold and ladders के बारे में डिस्क्राइब करता है, पार्ट 1 स्काफोल्ड है। उसके बाद IS इसी में है जो कि इसका पार्ट 2 भी है, यानी code of safety scaffold and ladder के बारे में बताता है। IS 4014 है जो part 1 code of practice for steel tubular scaffolding part 1 and definition and material के बारे में बताता है।
एंड IS 4014 में पार्ट 2 में क्या करता है, code of practice steel tubular scaffolding part 2 and safety regulation for scaffolding के बारे में यहाँ पे बताता है। चलिए अब आपसे क्वेश्चन इंटरनेशनल के भी बारे में कभी कभी पूछ सकता है कि what is the international standard for scaffolding, scaffolding का इंटरनेशनल स्टैंडर्ड क्या है। तो सबसे पहले ब्रिटिश स्टैंडर्ड यूरोपियन नॉर्म्स करता है जो कि 12,810 and BS EN 12,1011, technical guidance on the use of BS EN 128111 and other European and British standard. तो इसमें है जो उसके बारे में बताता है। उसके बाद हम ओसा में अगर आएंगे तो उसमें 29 CFR part 1926 safety standard for scaffold use in the construction industry के बारे में डिटेल इसमें दिया हुआ है। उसके बाद इसी का 29 CFR 910 इतना ये है जो सेफ्टी रिक्वायरमेंट फॉर स्कैफोल्ड। उसके बाद 1929 में बता रहा है manual propelled mobile ladder stands and scaffold towers. उसके बाद 29 CFR 1926 में जनरल रिक्वायरमेंट फॉर स्कैफोल्डिंग का क्या क्या होता है उसके बारे में बताया है। यानी कि ANS American National Standard Institute या इसी को बोल सकते हैं ASSE मतलब American Society of Safety Engineers. अब इसका नाम चेंज कर दिया गया, now rename as American Society of Safety Professional, जो कि यहाँ पे जो था AASE के जगह पे AASP हो गया है। 110.8 2001 स्कैफोल्डिंग सेफ्टी रिक्वायरमेंट। तो ये सारे चीज़ों में है जो स्कैफोल्ड के बारे में किसी न किसी पार्ट के बारे में अच्छे से उसमें बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि what are the role of scaffold supervisor, scaffold supervisor के रोल्स क्या क्या हैं। तो सबसे पहले उनका जो रोल है, he is the in charge of scaffolding team, वो स्कैफोल्डिंग टीम का इंचार्ज होता है and responsible for erection and dismantling of scaffolding safely with correct method. और क्या होता है, स्कैफोल्डिंग का erection and dismantling safely and with correct method करना उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी में शामिल है। उनके कुछ अदर रोल्स भी होते हैं, जैसे कि प्रिपरेशन ऑफ स्कैफोल्डिंग, यानी स्कैफोल्डिंग का प्रिपरेशन करना। He will care for weight limit, यानी वेट लिमिट को ध्यान रखना है। स्कैफोल्ड टाइप किस तरह का स्कैफोल्ड रहेगा, फॉल प्रोटेक्शन प्रोविजन है कि नहीं, टाई अप किया हुआ है कि नहीं, ये सब उसका देखने जिम्मेदारी में शामिल है। उसके बाद रहेगा he will ensure erection, dismantling and alteration of the scaffold as per procedure, यानी जो प्रोसीजर में लिखा हुआ है उसके अनुसार ही वो इंश्योर करेगा कि इरेक्शन, डिसमेंटलिंग, अल्टरेशन हो रहा है। उसके बाद conduction of tool box talk with crew members, ये भी ध्यान रखना है कि टीम मेंबर के साथ टूल बॉक्स किया गया है कि नहीं किया गया है।
उसके बाद daily inspection and documentation of the scaffold, scaffold का डेली इंस्पेक्शन एंड डॉक्यूमेंटेशन किया जा रहा है कि नहीं उसका ध्यान रखना है। Inspection of scaffolding if any alteration is there, तो जब भी कोई अल्टरेशन होता है, अगर स्कैफोल्ड में कोई छेड़छाड़ होता है या कोई चेंजिंग होता है तो उसका इंस्पेक्शन करना। Estimation the quantity and scaffold material, तो कितने स्कैफोल्ड मटेरियल लगेंगे तो उसके क्वांटिटी को एस्टिमेट करता है। And he will ensure training of crew member who will be engaged, तो ये भी ध्यान रखता है कि जितने भी मेंबर्स हैं जो स्कैफोल्ड इरेक्शन या डिसमेंटलिंग में लगे हुए हैं उनकी ट्रेनिंग स्कैफोल्ड हुई है कि नहीं हुई है। उसके बाद to contact EHS department for assistant if any concern related to safety, अगर सेफ्टी से रिलेटेड कोई कंसर्न है तो वह EHS department से सहायता ले सकता है, कांटेक्ट कर सकता है। चलिए इसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि what are the responsibility of scaffold inspector. अब स्कैफोल्ड इंस्पेक्टर की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है इसके बारे में जानना है। Inspect scaffolding and its component for defects, तो ये क्या करता है, स्कैफोल्ड में जितने भी चीज़ें लगी हुई है कंपोनेंट्स, तो स्कैफोल्ड को चेक करके वो पता करता है कि कोई भी कंपोनेंट उसमें डिफेक्ट्स है कि नहीं, तो उसको चेक करना। इंस्पेक्ट लेवलिंग, लेवल को चेक करना, प्लम्बिंग में है कि नहीं वो चेक करना, load distribution on the scaffold, scaffold पे लोड डिस्ट्रीब्यूशन किस तरह से हो रहा है उसको चेक करना। Inspect for all protection and access to work location, तो वहाँ पे सारे प्रोटेक्शन दिए गए हैं कि नहीं दिए गए हैं, वर्क लोकेशन पे पहुँचने की क्या अरेंजमेंट है, इन सारे चीज़ों को वो देखता है। Inspect permit to work as well as safe work method assessment, और ये भी देखता है कि जो स्कैफोल्ड बनाए जा रहे हैं तो उसमें है जो परमिट टू वर्क सिस्टम को फॉलो किया है कि नहीं और सेफ मेथड स्टेटमेंट उसके पास है कि नहीं है। Certifying scaffold and put scaffolding tag as safe for use, तो स्कैफोल्ड को यहाँ पे सर्टिफाई करता है और उसमें फिर वहाँ पे स्कैफोल्ड टैग लगा देता है जिसमें लिखा हुआ रहता है safe for use, green tag. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि what are the responsibility of scaffolder. अब स्कैफोल्डर की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या क्या है इसके बारे में भी पूछा जा सकता है। तो सबसे पहले safe erection and dismantling of scaffold, scaffolding का सही ढंग से इरेक्शन करना और डिसमेंटलिंग करना यानी safe. Inspecting all scaffold component, जितने भी कंपोनेंट हो उसको इंस्पेक्ट करके लगाना, यानी जब वो इरेक्शन कर रहे हैं या डिसमेंटलिंग कर रहे हैं तो उसके पहले इंस्पेक्शन करना जरूरी है, यानी डैमेज जो भी कंपोनेंट्स है उसको यूज नहीं करना। While erecting and dismantling of scaffolds ensure fall protection measure are taken, तो जब भी यहाँ पे इरेक्शन एंड डिसमेंटलिंग होता है ये इंश्योर करना जरूरी है कि वहाँ पे फॉल प्रोटेक्शन मेजर लिया गया है या नहीं, ले रहे हैं या नहीं ले रहे हैं। Notify scaffold supervisor inspector for any modification and dismantling, अगर स्कैफोल्डिंग में कोई मॉडिफिकेशन करना है, कोई डिसमेंटलिंग की रिक्वायरमेंट है तो सुपरवाइजर या इंस्पेक्टर को बताना जरूरी है, यानी कि नोटिफाई करना जरूरी है।
Request for inspection for scaffolding supervisor inspection, जब स्काफोल्ड बन जाते हैं तो उसके लिए उसको सुपरवाइजर को या इंस्पेक्टर को रिक्वेस्ट करना है फॉर इंस्पेक्शन के लिए कि चेक कर लीजिए। Coordinating with scaffold supervisor for scaffolding safety issue, scaffolding से रिलेटेड अगर कोई सेफ्टी इशू आता है तो स्काफोल्ड सुपरवाइजर के साथ कोऑर्डिनेट करेगा, बातचीत करेगा। Examination the scaffold before work, काम करने के पहले स्काफोल्ड को एक बार फिर से चेक करना। Verify the tag in scaffold, scaffold में टैग है या नहीं उसको वेरीफाई करना। Utilizing fall protection control measure, जितने भी फॉल कंट्रोल मेजर दिए गए हैं उसको यूटिलाइज करना। Do not remove any component without authorization, कोई भी कंपोनेंट को विदाउट अथॉरिटी और विदाउट ऑथोराइजेशन लिए हुए रिमूव नहीं करना है। इसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि what are the type of scaffold, scaffold के टाइप्स क्या क्या है। तो पहले बता सकते हैं सिंगल पोल स्काफोल्ड भी होता है जिसमें सिर्फ एक सिंगल पोल होता है और उसके सहारे है जो उसको बनाया जाता है, जिसकी इस्तेमाल बहुत कम जगह पे होती है। उसके बाद होता है इंडिपेंडेंट स्काफोल्ड, और इंडिपेंडेंट स्काफोल्ड में एक कैटेगरी है, पहला टावर स्काफोल्ड, फिर mobile scaffold, hung scaffold and bird cage scaffold. उसके बाद आप बता सकते हैं सस्पेंडेड स्काफोल्ड थर्ड नंबर पे, जिस और नेक्स्ट है special type scaffold. Special type में कैंटिलीवर स्काफोल्ड भी आता है, स्पर स्काफोल्ड भी आता है, ब्रैकेट स्काफोल्ड आता है, ड्रॉप स्काफोल्ड आता है एंड स्लोपिंग स्काफोल्ड आता है। तो ये सारे हैं जो टाइप्स हो गए स्काफोल्ड का, जो कि जनरली पूछा जा सकता है। उसके बाद आपसे पूछेगा कि what are the type of scaffold, scaffold के टाइप्स क्या क्या हैं। यहाँ पे ट्यूब एंड क्लैंप्स, ये देख रहे हैं, एक ट्यूब एंड क्लैंप्स है, यानी कपलर और क्लैंप्स मिला करके जो बनते हैं ट्यूब के साथ, ये ट्यूब एंड क्लैंप्स है। उसके बाद है सिस्टम स्काफोल्ड, सभी आ जाते हैं, ऑलरेडी ये बना हुआ रहता है, सिर्फ इसको लगाने की जरूरत, जिसमें पहला है कप लॉक। ये देखिए कप लॉक सिस्टम ये होता है जिसमें कप की तरह आकृति होती है, इसमें इसको जाल करके ऊपर से लॉक कर दिया जाता है, ये देखिए यहाँ पे, तो इस तरह के इसमें सिस्टम होता है। उसके बाद होता है <coughs> रिंग लॉक, यहाँ पे देखिए रिंग किया हुआ है, सभी में रिंग रहते हैं, रिंग में यहाँ पे डालना है सभी जगह। और उसके बाद होता है एच फ्रेम, जो कि ये पिक्चर में आप देख रहे हैं एच फ्रेम है। चलिए इसके बाद क्वेश्चन पूछा जाता है कि what is independent scaffold. अब इंडिपेंडेंट स्काफोल्ड किसे कहते हैं, तो वो देखना जरूरी है। इंडिपेंडेंट स्काफोल्ड ये पिक्चर में आप देख रहे हो, वहाँ पे किसी से कोई कनेक्शन इसमें नहीं लिया हुआ है, किसी भी दीवार से या किसी भी स्ट्रक्चर से इसका कोई कनेक्शन नहीं है, यानी कि इंडिपेंडेंट है। तो इस इंडिपेंडेंट किसे बोलेंगे? Scaffold in which two or more row of stander connected longitudinally and transversely, मतलब scaffold in which two or more row, तो एक से ज्यादा रो है, देख रहे हैं एक से ज्यादा रो है, 1 2 3, इधर भी 1 2 तो इसमें दो होना चाहिए या उससे ज़्यादा रो होना चाहिए, और उसमें स्टैंडर्ड कनेक्टेड लॉन्गिट्यूडनली, और जो है स्टैंडर्ड जो है इसको स्टैंडर्ड बोलते हैं, ये सारे स्टैंडर्ड लगे हुए हैं, ठीक है, ये स्टैंडर्ड है, ये स्टैंडर्ड है, ये स्टैंडर्ड है। तो इसमें जितने भी स्टैंडर्ड है वो लॉन्गिट्यूडनली और ट्रांसवर्सली कनेक्ट होना चाहिए। लॉन्गिट्यूडनली मतलब जो लंबा ए वाला पोर्शन में जो लंबा लिया हुआ है उसको लॉन्गिट्यूडनली बोलते हैं, और जो विड्थ साइड है उधर जो ये ब्रेसिंग इस तरह से क्रॉस ब्रेसिंग लेते हैं उसको हम लोग ट्रांसवर्सली बोलते हैं, और इधर जो ले रहे हैं इसको लॉन्गिट्यूडनल बोल रहे हैं। तो अब एग्जाम्पल्स अगर यहाँ पे लेंगे, एग्जाम्पल ऑफ इंडिपेंडेंट स्कैफोल्ड, तो एग्जाम्पल क्या क्या है? टावर स्कैफोल्ड है जो कि इंडिपेंडेंट स्कैफोल्ड है, मोबाइल स्कैफोल्ड भी इंडिपेंडेंट स्कैफोल्ड है, हंग स्कैफोल्ड भी इंडिपेंडेंट स्कैफोल्ड है, एंड बर्ड केज स्कैफोल्ड भी जो है कि एक इंडिपेंडेंट स्कैफोल्ड है। चलिए अब पूछेगा what is the tower scaffold. Tower scaffold किसे बोलते हैं? ये देखिए टावर स्कैफोल्ड है। तो चलिए इसका डिफिनेशन देखते हैं टावर स्कैफोल्ड का क्या होता है। ये tower scaffold is independent scaffold, ये भी इंडिपेंडेंट है। बीच है 4 वर्टिकल मेंबर, जिसमें 4 वर्टिकल मेंबर रहते हैं, 1 2 3 4। कनेक्टेड लॉन्गिट्यूडनली एंड ट्रांसवर्सली, जो कनेक्टेड होता है लॉन्गिट्यूडनल एंड ट्रांसवर्सली, मतलब जो बेस साइज है जो लंबा वाला उधर को हम लोग लॉन्गिट्यूडनल बोलते हैं, और जो छोटा वाला है उसको हम लोग ट्रांसवर्सली बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है क्या, what is a mobile scaffold. Mobile scaffold किसको बोलते हैं? A mobile scaffold is an independent scaffold, this is mounted on the caster and free standing. ये देखिए कास्टर पे माउंट रहता है, यानी कि व्हील रहता है इसमें, कास्टर व्हील के नाम से भी जानते हैं, इस पे माउंटेड होता है और इसी के सहारे एक दूसरे जगह जाता है, इसका किसी से कोई कनेक्शन नहीं होता है। तो ऐसे स्कैफोल्ड को मोबाइल स्कैफोल्ड के नाम से जानते हैं। चलिए इसके बाद क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि what is the hung scaffold. Hung scaffold क्या है? ये देख रहे हैं यहाँ पे ये स्कैफोल्ड जो हैंग जो किसी दूसरे स्ट्रक्चर के साथ एक कनेक्ट है और उसके बाद ये इंडिपेंडेंट है, कहीं और कुछ नहीं, दूसरे स्ट्रक्चर के साथ लेके इंडिपेंडेंट है। मतलब a hung scaffold is also independent scaffold that is hang from another structure, जो दूसरे स्ट्रक्चर के साथ हैंग किया हुआ रहता है इसको हंग स्कैफोल्ड बोलते हैं, और this is independent scaffold. Maximum full length of single pipe is 6 metre, means lower can be done up to 6 metre only. ठीक है, तो इसकी जो लेंथ होती है वो सिंगल पाइप की वो 6 मीटर ही होती है, तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोअर हम लोग 6 मीटर ही कर सकते हैं, उससे और कम होगा क्योंकि कुछ पार्ट हमको ऊपर भी रखना होगा, तो मैक्सिमम आप बोल सकते हो 6 मीटर इसको लेंथ हम लोग डाउन कर सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं कर सकते। उसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा what is bird cage scaffold. तो बर्ड केज स्कैफोल्ड क्या है? An independent scaffold that है more than 2 row of stander in both direction. यानी देखिए एक रो दो रो, दो रो हो गया, एक रो दो रो, यहाँ पे भी हो गया। तो इसमें है इंडिपेंडेंट स्कैफोल्ड that है more than 2 row of standard in both direction, दोनों ही डायरेक्शन में, इधर भी और इधर भी, and is connected by the ledger and transom. तो लेजर और ट्रांजम से है जो कनेक्टेड रहता है, लेजर ये हो गया, ट्रांजम ये हो गया, तो इससे है जो एक दूसरे से कनेक्टेड रहते हैं, तो इसको हम लोग बोलते हैं बर्ड केज स्कैफोल्ड। तो दोस्तों अभी आपने देखा scaffolding safety interview question and answer part 1, आगे का पार्ट 2 आएगा और उससे भी अगर बचेगा तो पार्ट 3 एंड 4 भी हो सकता है। तो चलिए मैं यहाँ पे आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों में ज़रूर शेयर करें और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर दें ताकि हमारे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिले। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।